बिहार में नई सरकार गठन के लगभग 2 महीने बीतने के बाद मंगलवार को पहला मंत्रिमंडल विस्तार किया गया। इसमें भाजपा कोटे से 9 और जदयू कोटे से 8 नेताओं ने मंत्री पद की शपथ ली। दरअसल पिछले साल हुए चुनाव के बाद लंबे वक्त से ही कैबिनेट विस्तार का इंतजार था, जो अब जाकर खत्म हुआ है। आज भारतीय जनता पार्टी के शाहनवाज हुसैन, जदयू के संजय झा समेत कुल 17 नेताओं ने मंत्री पद की शपथ ली। केंद्र की अटल बिहारी वाजपेयी सरकार में मंत्री रहे शाहनवाज हुसैन को इस बार भारतीय जनता पार्टी ने फिर राज्य की राजनीति में भेजा है। nitish कैबिनेट में शामिल होने वालों में नीरज सिंह का भी नाम है, जो दिवंगत अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत के चचेरे भाई हैं। सुशांत सिंह की मौत के बाद नीरज सिंह लगातार चर्चाओं में बने रहे थे। साथ ही बसपा का साथ छोड़ जदयू में शामिल होने वाले जमा खान को भी मंत्री बनाया गया है। nitish से मुलाकात करने के बाद जमा खान ने जदयू का हाथ थाम लिया था।
का विस्तार भी हो गया। मैं सब लोगों को बधाई देता हूं और सब पूरी निष्ठा के साथ बिहार की सेवा करें, अपने दायित्व का निर्वहन करें, यही हम सबसे ही आग्रह करेंगे। और सब लोगों के विभाग का भी निर्णय किया जा चुका, हमने कर लिया है और वो अभी आपको कुछ ही देर के बाद उसका भी नोटिफिकेशन हो जाएगा, जिनको जो भी विभाग।
गौरतलब है कि दिसंबर महीने में nitish कुमार ने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली, लेकिन इस बार गठबंधन में भारतीय जनता पार्टी बड़ी पार्टी है। यही कारण है कि जिन नए 17 मंत्रियों ने शपथ ली है, उनमें से 9 बीजेपी और 8 जदयू के खाते के हैं। आपको बता दें कि बिहार सरकार में अभी कुल 22 मंत्रियों के पद खाली थे, जबकि मौजूदा वक्त में मुख्यमंत्री समेत कुल 14 ही मंत्री थे। इनमें 2 उप मुख्यमंत्री भी शामिल हैं, जो बीजेपी के कोटे के हैं। मंगलवार के शपथ ग्रहण के बाद nitish मंत्रिमंडल में कुल 31 मंत्री हो गए।